बाकाली स्पोर्ट की टीम के तरव से इस बिच निकल जकी पारी का पहला और आरंब करने के लिए तयार हो रहे हैं जकी स्टाइक पर रोहन संकेत बहे कर से बनार स्टाइक इंट पर लगबख सवा पाच का टाइम हो चुका है पाच बचकर पंदरा मिनेट फाइनल यहाँ पर आरंब किया जा रहा है फिर से अबारे तवाम पब्लिक जितने लोग टेनिस क्रिकेट डॉट इन पर यूटूब के माध्यम से इस लाईव प्रसान से जुड़े हुए हैं उनका भी स्वागत फाइनल का मैच निकुल पवार राइटम राउंड वेकर से रोहन के लिए गेन रोन एदाबार अपने स्पोर्ट के टीम की एक जो कि एक रन स्कोर हो चुका है अब संकेत मैकर संकेत मैकर जो कि अब सामना करेंगे मंदर मैकर उनके भाई जो के रत्Note डिप स्पोर्ट में थे उनकी टीम टुर्णामेंट से बाहर हो एक संकेत में एकर मैदान पर निकोल अगली गेन लेकर दूसरी गेन राटम राउंड विकर से संकेत को आर बार क्या खुफसरा ड्राय कर दिया है लेकिन गेन जारे डिक्रेर इलाके में आप साइड में और इसे बीच ये एक रन रन संक्या बरतबा स्कोर यहाँ पर हो चुका दो रन बिना किसे विक्टो के नुक्सान पर दो रन जबके स्कोर हो चुका है बिर्जुले प्रीमियर लिंग का ये टूर्णामेंट का फाइनल का मैच सिजन पर्स्ट यहाँ पर टूर्णामेंट का फाइनल केम दो टीमे हैं बाकाली स्पोर्ट और बापुरी स्पोर्ट के बीच ये चलता हुआ मैच पहले बल्ले बादी यापर हो रही है निकुल इस बीच अगली गेन देकर रैटम रावंद विकेर से एदबार संकेद गुमाकर कि इस बाकली बल्ट इसी बीच ये विकेड गिरा गुमकर कि इनको खेलना चाहते दे बीटो है बल्ले बाद पहला चटका लगता हुआ यापर बापुरी स्पोर्ट के टीम के रिए उनके संकेद बैकर आउट होक चुके हैं पहला चटका लगा जबर्दस गिन बादी करते हुए निकुल जगे बना चुकी है और पहले से भी फाइनल के बैच पे उन्होंने अपया चबाद के साथ बढ़िया बैटिंग की दो लॉस तिरपंधरन का स्कोर हसिल कर लिया जगे टारगेट तिरपंधरनों का रत्नदीप स्पोर्ट के टीम नहीं रखा गया था और आसानी के साथ चेस किया गया नो लॉस लेकिन फाइनल के बैच पे उन्होंने बर्दस भी के चटका चुके है झाल अंपाइरिंग कर रहे हैं स्क्वेर लेक अंपाइर रुथविक पाटिन पिर जिए बार निकोल अगडी गेन करेंगे रन संक्यादू कावा स्कोर दो रन हो चुका है राउंद विकेर से गेन करेंगे अज़ा ही खेली है फाइले के बार आपस्टम की गेन को कवर एस्टा कव और का मैच तुर्णामेंड का फाइनल का मैच मिर्जोडे प्रिमेर लिंग के तुर्णामेंड इस साल से शुरू हो चुका है इस मैदान के उपर और फाइनल के मैच में यह पर वापूरी स्पोर्ट और माकार्णी स्पोर्ट के बीच यह चलता हूँ फाइनल का मैच पहले किसे भी आने कि एक विकेट के दुक्सान पर संक्यत में कर जो कि आउट होकर बैदान से बाहर जा चुके है निकुल की गेन पर वाउट हुए च्यार रन स्कोर टुन्डामेंट का यह फाइनल का बैज पिसे बार इस उवर में राहूल जी पवार इनका भी यह परागमन हो लेकिन एक रन यापर बिल चुका है एक रन के साथ रन संक्या बढ़ती भी महापूरी स्पोर्ट की टीम की पहले बैटिंग करते हुए पाच रन एक विक्टो के दुक्सान पर निकुल के सपल ओवर की सब आपती हुचुकी है करेंगे पाइनल का बैज बापूरी स्पोर्ट की टीम का रन संक्या स्कोर पाच एक विक्टो के दुक्सान पर जबके अब सामना करेंगे दिखने की चैटू अनिकेत पाटी कब आएंगे बैटिंग करने के लिए दूसरा वर इस समय अतुल लांजेकर बाएहाथ के गेंद बाज रैटम राउंद विकेट आते विक्टो करने के लिए अतुल लांजेकर ने पूरे टुन्नामेन कबाल की गेंद बाजी की है और इसे में तयार होरे अगली गेंद लेकर पहली गेंद लेकर अजे के लिए बैटिंग ओर्डर में तक्दिली हो चुकी है अधिकेत के पहले अजे को भीजा जा चुक है बैटिंग करने के लिए चेटु जुन्यों ने एक दमार जबरदस कमाल की बल्ले बाजी की है लेकिर पहली गेंद उस बार बल्ले का एज कैट ड्रॉप जो बंटी पाठी ने गलती की दिविकेट की पीछे उसी तरह गलती दोरा ही गई है कैट ड्रॉप और दो रन यहापर मिलते हुए आपस्टम के बारती एज दिविके निकली विकेट की पर कैरी ने कर सके दो रन रन संक्या बढ़ती है यहापर साथ साथ रन एक विकेट के रुक्सान पर राहूल जी पवार जो कि यहापर उनका आगमन हो चुका है उनका भी स्वागत है अधरनीय वैबो जी पाठील यहापर बहुजू थे हर्शरा जी पाठील है प्रतेबी जी पाठील है डॉक्टर मयूरे जी पाठील म इस भीशावारे लेकिन दो रन इस भी यह दो रन बनते हुए निकुर पवार ने जाकर गेंको फीड किया का और बांडर लाइन पर रन संक्या बरताबस को नाव रन नाव रन एक विकेट के नुक्सान पर पारी का दूसरा और जारी है स्टाइक पर इस समय सामना करने के लिए आजाएं दायहत के बल्लेबाद फिर से बार सामना करेंगे बिर्जले प्रिमियर लिंग की टुर्णामेंड का फाइनल का बाच चलताबा अतुल लाजेकर ओर दूसरा विकेट से यह गेन इस बार उटा करके लाँ गेन आ रही वन पर फीड किया है यह वही शेलेश है लेकिन इस बार हाना हो रही है रन आउट का चांस बन सकता थे लेकिन वह ओर त्रोवा शेलेश जिनके हम तारीब सुना रहे थे तबी यह ओर त्रोवा जिन्होंने बंटी पाठील का एक खास से कैस लिया और पहले सेमी फाइनल के दू स्कूर बंच चुका था लेकिन मैच के वो टर्निंग पॉइंट है शेलेश निवेए खास से कैस लिया लेकिन इस बार हो त्रोवा उनके ही दोरा लेकिन संक्या बढ़ती वी ग्यारा रन ग्यारा रन स्कूर हो चुका है बापरी स्पोर्ट के टीम गातुर लांजे करेंगे अच्छाई के लिए और बारा रन ग्यारा रन जबकी स्कूर हो चुका है और एक विकेट के नुक्सन पर रोहन वरेकर रैट हैंड बैट्समन सामना करते हुए यह दूसरा हो रहा है और लगबक पाच्वोर का मैंच है दो उनके आक्रमक बलेबाद अधिकेट पाठी चैतन्य अभी भी खेमे में सुरक्षित है लेकिन इस बार देखना है कि अतुर लांजे कर क्या यह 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 आपर रन निती होगी कि इन दोनों खेलारियों को खेलाया जाए इस बीचे अगली गेन लेकर अतुर लांजे कर के दोरा इस बार लेक्ष्टम के प्रीमरिल लिंक का टुर्नामेंट का फाइनल का मैज ह्समा पर只 मापर सपोर्ध और बाकरीं स्पोर्ट के टीमों के बीच में चलता हो बा के तन जी शेटे जोकि टीम वालगा का प्रयाद कैच वहाँ पर और इसी बीच ये देखना है नाट आउट का आउट का इशारा और अजय आउट ये विकेट निक्विहाँ पर मिलता हुआ सुनिल जी जाबरे जोकी में ओनर है माकाली स्पोर्ट के अधर निये रत्नदीव जी पाठील साहिब बेड़ोले ग्राम पंचत के मेंबर उनका भी स्वागत हो चुका है इस बीच मंच पर आचुके हैं जो किस सबह सबल कर बल्ले बाजी कर रहे थे कोई चौका नहीं लगा था इसे पारी के दवरान लेकिन विकेट लिया जा चुका है और जो रणनीती बन रही थी कि विकेट न लेने की उसमें विकेट लिया है अनिकेट आ रहे हैं जिसके हम चर्चा कर रहे थे डेंजर मैन मैदान पर आते हुए अनिकेट पाटिन आज बॉलिंग से बल्ले उनके बल्ले ने बहुत कुछ कारणाम किया है इस तुन्नामेंट के आज के दिन में बिर्दोले पंचगर शायज़त बिर्दोले प्रीमेर लिंग का ये तुन्नामेंट हर चक्चे के लिए सव रुपे का प्राइज है 100 रुपे का प्राइज है 100 रुपे का प्राइज तीन हजार दोसों लोग अब तक लायू प्रसारन देख रहे हैं उनका भी स्वागत एक बहुत बड़ा आकड़ा बन चुका है अब अचावाण की ये गेन इद बार उटाकर गेन लोगों को खेलने का प्राइज है इद बार लांग भी निकुल की तरफ गेन पोची एक रम पुरा कर चुके है अनिकेट जो की सामना करेंगे यूटुब के माद्देम से 3000 लोगों ने मोबाइल पर अपने मोबाइल पर इस मैच का अनन्द उटा रहे हैं उनका भी स्वागत तीसरे वर का केलारंब हो चुका है अनिकेट पाटिल जो विकेट लिया जा चुका है उससे क्या प्रेशर बनेगा माकाली टीम के उपर जो दोनों बनले बाज बलकुल सिंगल डबल के सारे बैटिंग कर रहे थे स्कोर नहीं बढ़ रहा था लेकिन बीच में विकेट लिया जा चुका है मैदान पर अनिकेट आ चुके हैं हर छक्का उनके लिए 100 रुपे का प्राइद विशाल जी पाटिल और उसी तरह उमकार जी पाटिल इनके साउजे ने सीदी जिया जाएगा मिट जले प्रीमिर लिंग में एक बार फिर सभी का स्वागत लगबग 3,000 के उपर लोग यूट्यूब के माध्यम से इस मैच से जुड़े हुए हैं और इसी भी ये गेन आफ्टम की गेन अजबार आंसाट पर गेन को कहला ग्राउं शोडवा पर जब्सकी गेन फिल हो रह मिट जोन जोन दो विकेट अजय आउट हो चुके है और इसे पहले की विकेट पहला गिरा संक्यत बहिकर का इस से मैं सोलर रन्स कूर यानिके दू विकेट के नुक्सान पर फिर से बार आपया राटम राउंद विकेट से गेंगे अनिकेट पाठील के लिए जो सिक्सर के लिए इनाम है ये गेंग और बार उटाने का प्रयाद बीट होते हैं बल्ले बाद गेंग बलने से नगदिक से होती भी विकेट कीपर के दस्तानों में एक बड़ा शॉट लगाने का प्रयाद एक हीट करने की कोशिश में बीट होते हैं बल्ले बाद अरिकेट पाठील ओमकार पाठील विचाल पाठील हर सिक्सर के लिए 100 रुपीज का प्राइज दे चुके हैं पिसे बार अगली गें पारीका दूसरा वर रैटे प्राउन दे विकेट से अब पैकी गें इतबार उटा कर गें को खेला लॉंग ऑन पर निकुल पवार गें के नीचे कैज ने बन सका और ये कैज ड्रॉप छे रणों के लिए निकुल के उंगलियों को चाट्टी वी गें बाटलेंगे बाहर छ पार्टील के लिए जो कि हमकार पार्टील विशाल पार्टील के सवनिशने से दिया जाएगा रन संक्या बढ़ती वी तेजी के साथ 22 रन गें प्लैनिंग क्या होना चाहिए था विकेट निकाला गया आते आते चका जड़ा चुके हैं जो दोनों बढ़ले बाद संबल कर लेकिन इस बीच यहां पर अप्या रेट व्राउंद भीकेट से गेंगा निकेट के लिए क्रिकेट एक अनीच इताओ से बरावा खेल जब अजय और यहां पर रोहन बेडले बाजी कर रहे थे विचो का नहीं लगा था लेकिन अब रोहन और अनिकेट के बीच चक्का चड 23 लॉस अफ टू विकेट तीस रन इस समय कापी जबर्दस सपोर्ट बापुरी सपोर्ट के टीम के द्वारा देखने को बिल तबा और इसे बेज़े आपर अपया गेन करेंगी आपया शशी का अन्दूर पापया यह गेन लेक्सम से बहु पर है और देखना कि यह ग्रम प यह पर अनिकेट पाठील लेक भी फोर आउट हो चुके है यह डी सीजन थोड़ा सा लेट हुआ लेकिन अनिकेट उनेकिन दूसरे इन पर रोहन को भी रन आउट किया जा चुका था लेकिन निराश हताच होकर अपने पैविलेन के तरह बढ़ रहे है अनिकेट पाठील उम पाठील आउट हो चुके है की करवशी के समंच पर और डिवय वोजी पाथील हर्शराज इससे पाठील है बहुरे जी डॉक्टर पाठील यहापर मोजूद है प्रत्में जीन पाठील है राहूल जी पवार जो किया पर मौझूथ है रत्न दीप पार्टी ने मौझूथ है और इस बीच चैतन ने आ चुके है राइटर मोर्द विकेट से सामना करने के लिए इस बार उटा कर गें इनको खेलने का प्रयाद स्क्वेर लेक पर कैच वापर और ये कैच किया गए चैत पर आउट लगातार दो विकेट याप राप्यकों बिलते हुए चैतु ने आते आते चक्का जडाने की कोशिश की जुनिन अपने टीम को फाइनल का रास्ता दिखाया था फाइनल तक पहुचाया था लेकिन फाइनल के मैच में इस समय गोल्डन दक्का शिकार होते हुए वापस आ रहे हैं खासा नहीं खोल सके पही लीक इनको फिट कराने के चक्कर मेरे छक्का जडाने के चक्कर में चैतु आउट होग चुके हैं ? चैतु का विकेडगिरा आनीके का विकेडगिरा है दो जबर्दस विस्पोटक बलनेबाज पैविलन में वापच जा चुके है रन संक्या इस समय स्कूर तेइस रन तीन विक्टो के नुक्सान पर सुनिल मोरे मैदान पर आ चुके है बैटिंग करने खेडिये सुनिल मोरे आ जोगे है टेनिस क्रिकेट डॉक्ट इन के माद्धियम से इस टुन्डामेन को आज के फाइनल के मैच क्यो 23 रन स्कोर यूट्यूब के साथ जुड़े हुए है टेनिस क्रिकेट डॉक्ट इन पर इस समय बॉलिंग मार पर चक्य के लिए प्राइज सुनिल मोरे के लिए हर चक्य के लिए 200 रुपे का प्राइज 100 रुपे का प्राइज ओमकार और विशाल पाटिल शेहलेश इस समय बॉलिंग मार पर पाइनल के मैच में शेहलेश ने और प्रारम करते हुए रोहन के लिए और बारोन ने हवाइश टो केला आउट होने का खत्रा गेन के ठीक तीजे फिल्डर या पर आउट रोहन आउट हो चुके है ये पाचवा चोथा जटका लगता हुआ रोहन वोरे कर बैक टुदे पैविलिन शेलिश की गेन पर आउट हो चुके है जबकि दोनो सेमी फाइनल के मैच बेहद रोमांस करी हो चुके है और ऐसा लगता है कि शायद धीरे-धीरे संकेत मिल रहे है कि ये फाइनल के मैच फाइनल एक तरपा होने की संबावना बनती जा रही है जो कि अब लगातार विकेट या पर आउट हो चुके है तेसरन पाच विकेट इस समय स्कोर शरीप आखरी उमीद बैदान पर आच चुकी है शरीप के रूप में शरीप के पास काफी बड़ा मौका है अभी भी इसके बाद इस ओर में अला की एक ओर का खेल बाकी है कुल 10 गेंदे यानगे 11 गेंदे बाकी है इनिंग की और शरीप के पास मौका है अच्ची इनिंग खेलने का स्कोर 23 पर रुकावा है शरीप शैलेश की गेणबाजी का सामना करेंगे यहां लेकिन दिल्ट फुमाना चाहते थे इस बार फिर से बीट हुए आफ्टम की गेन को नहीं समझ सके है शेरीप इस समय जो शुरू के बल्ले बाद थे आकरम बैटिंग लाइनप दोस हो चुकी है चैतु जेसे मैटसमन खाता नहीं खोल सके फाइनल के मैश में जिन्होंने सेमी फाइनल के मैश में जबरदस इनिंग के लिए इस सिचक्य के मदद से इस समय सकोर 30 30 रन सकोर हो चुका है पारी का ये चोता और प्रगति पर शरीप मैदान के उपर है जब शुरू के टॉप आउडर धोस हो चुकी है जल्दी जल्दी बल्ले बाद आउट हो चुके है उसके बाद पारी को सबालते हुए बिर्जोले पंचे ग्रुशे आयुजित मिर्जोले प्रीमियर लिंग का ये टॉर्णामेन कापी तादाद में कापी लोग यूटुब के माद्यम से इस टॉर्णामेन के साथ जुड़े हुए है प्रीमियर लिंग का ये टॉर्णामेन इस सबहे खेला जा रहा है पारी खेच होते हुए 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 ये गेर होगी शरीब एक छक्का जड़ा चुके है ये गेर और फिर से एक बार ड्राइव करते हुए गेर को खेला कवरेश तक और के बीच में से गेर बाउंडरी लाएं के बाहर आ रही है चार अनों के लिए शांदर चौका तवर रिष्टा करके बीच में से निकलता हुआ ये शांदर कवर ड्राइव शरीब के बाहर से निकल चुका है ये चार अनों के साथ 34 रन स्कौर राजू पात्सकुडे इनकी तरफ से शेलेश के लिए इनाम आ चुका है शरीब का विकेट लेने के लिए पास सो रुपे दिये जाएंगे सो रुपे पास सो का आकड़ा नहीं सो रुपे यहाँ पर मिलेंगे विकेट कितना किम्ती है इस से मैं सामणा करते होगे शरीब जो की एक चकका एक चोका जड़ा चुके है जबकी आज गेंदे बाकी है पैले इनिकी रन संक्या बनी हुई 34 रन आज बाल बाकी पैले इनिके शरीब स्टाइक पर बलने बात सामणा करते है जो काम अनिकेत नहीं कर सके चैटू नहीं कर सके शरीफ अकेले दंपर को बनाते होई रेटे मोर्द विकेट से यहाँ पर शेलेश गेन डालते हुए शरीफ के लिए यह गेन और शरीफ इद बार घुमा करके इनको खेलना चाहते दे साथ बाल बाकी इनिंग के साथ गेन बाकान स्पोर्ट की टीम के सामने और इसी भी शेलेश रेटे मोर्द विकेट से गेन करेंगे शरीफ के लिए यह गेन और बार शरीफ ने गेन को उठाकर खेला गेन हवावे के साथ निकुल के तरफ सीधा क्याश पहुचा शरीफ की पारिसमाप ऐसा लगाता कि शायद गे लेकिन निकुल पवार थे जिनको लिए अब शेलेश के लिए इनाम आचुका है राजू पासकुडवे इनके तरफ से राजू पासकुडवे 100 रुपीज का इनाम कर्णवर्ट करते हुए शरीफ का विकेट गिरा है बेर्दोले पंचक्रोशी आईजित बेर्दोले प्रीमियर लिंग का ये टुर्न नामेन तो इसे मेंच ये विकेट कापी इंपोर्टन रहा है रन संक्या स्कोर 34 पाच विकेट के नुक्सान पर पाच विकेट गिरे है बाकाली स्पोर्ट और बापुरी स्पोर्ट के बीच ये चलता हुए मैच स्ट्राइक पर बल्ले बाज बॉलिंग मार पर साधिक सुनिल मोरे रेटन बैस्मन सामना करते हुए छे के दे बाकी और इस समय साधिक और दो विकेट से गिन करेंगे साधिक पैडी गिन सुनिल मोरे के लिए इस बार गिन को कट करने का प्रयास लेकिन गिन बल्ले पर आई ने विकेट की पर अपया ने गिन को गैदर किया है दोरो सेमी फैनल के मैच क्या पी रोमांच करी खेल हो चुका है फैनल भी उतना ही रोमांच करी हो इसके लिए यहाँ पर खेला जा रहा है यह मैच देखना की ऐसा हो पाता है तुबा नहीं एक तरपा बनता जारा दिरे दिरे मैच या पर पुरी तरह के समझ बुत पकड़ बनाते हुए बाकाली स्पोर्ट की टीम इस इनिंग में नेकर इसमेज अगली गिलने कर साधीक ओर दो विकर से सुनिल के लिए गेन और बार सुनिल ने ड्राव करते हुए गेन को खेला कवर क कि दिशावे निकुल वापर फिल्डर ते पवार गेन को उठा रहे हैं मौका बनता वा एक रन देने का एक रन की बदस से बड़ताबा स्कोर या पर हो चुका है 35 रन स्कोर हो चुका है पर चे विक्तो के नुक्सान पर जबकी दो गेंदे हो चुकी है चार बॉल माकी इस इनिक के आशितोष जो कि स्टाइक पर बल्लेबाद से सामना करेंगे आशी तो इसके लिए गेन साधिक करेंगे पहले इनिंग के पाच मेवर की कुछ गेनदेश बाकी है इस बार अधोरे मन से खेला हलकी से अफील थी बैट ब्लग पॉइंट शेत्र बेगेन आ रही है गेन को फिल्ड किया गया एक रन और इस एक रन के मदद से स्कोर 36 हो चुका है रन संके 36 जबकि अभी भी कुल 3 गेनदे बाकी है टॉट जित कर पहले फिल्डिंग करने का फैसला किया है बाकारी स्पोर्ट के टीम लिए ये फैसला बहुत मजबूत हो चुका है उनका और फिर से एक बार अगली गेन देकर साधिक ऐसला बाके तरह जा चुके है जब बैटिंग ओडर चेंज किया जाता है तब कापी फरक पड़ता है ऐनिक के उपर इस मैच में महापुरुष के टीम ने भी बैटिंग ओडर में ही चेंज किया गया और इस बीच अगली गेंड आइटेम, और दो भी किर से गेंड डालते हुए, ये गेंड सुनील को राल के आता से प्लेस किया, पॉइंट के दिशा में गेंड, वहाँ पर फील्डर गेंड को उटा रहे है, सुनील के पास मौका बनता हुआ एक रन लेने का, और इसी एक रन क के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ, सही तीस रन, ठटीस से बंद रन जबकि स्कोर हो चुका है, रत्न दीप फोड के टीम ने भी बैटिंग ओडर में चेंज किया गया था, जो कि मंदर महेकर के साथ बंटी आने थे, लेकिन चेंज किया गया था, बंटी के पहले दूसरे बैटिंग करने के लिए, और इस मैस में भी यही देखने को मिल चुका है, संजोक को भेजा गया था, बैटिंग करने के लिए, उससे भी बहुत बड़ा प्रेशर बन गया, और श्मिर से बार अगली गेन लेकर इस ओवर में, साधिक गेन डालते हुए, जो कि वन डाउन मे गेन करते हुए, इस बार उटाने का प्रेयाद लेके, इस बार इसी पिल लेके, वहाँ पर गेन, फर्वर शाटे के तान पर गेन फिल हो रही है, एक रन, सिंगल्स की कोई चिंता रही है, इस एक रन के मदर से बढ़ता बावा स्कोर, 38 तर्टी एट रन स्कोर, फाइनल आकरी गेन, या सुनिल मोरे बड़ा शॉट खेल सकते हैं, या तवा नहीं, यह देखना होगा, उनके टीम के लिए बड़े शॉट क्या होए शकता है, ऐसे मेरा 38 पर स्कोर या पर लुड़कता हुआ, जब कि छे विकेट के नुक्सान पर फाइनल गेन, पहले निकी राटे अरनों का टारगेट है, सेकंड इनिंग के लिए, चलते हैं, डी जी के ओरन कि अनुटे के लिए शकता हुआता है, से टीम का धुड़ का जह देखना ऑ्रश पतकता है, डी जी zo ψुड़कता है, च identities कि वम ईखने का टी। झाल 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 सत्कार कराईचा संद्मान्चिन आणि पूश्पगुच्छ देऊं कोंडे गाउचे सरपंच ताच्प्रमाने सिवसेना विवाक प्रमुक संप्रुनकाजबागट महेश्जी देसाई झाल संद्माने स्वसेना संद्माने साथ संद्माने अन्व झाल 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 सन्मान चिन्न आणी पुष्प गुचा देवुन तेंचे सोगत केले दाते विविननती करतो सागर पाटिल याना की तेंचे दुमी सन्मान कराईचा सुधिर चालके यानांतर मुजम्मिल मुजावर यान्चा देखिली तेंचे सन्मान होतो है यानंतर विश्वास दसम् यान्चा देखिली तेंचे सन्मान चिन्न आणी पुष्प देवुन स्वागत होतो है रोहित सावन यान्चा देखिली विश्वास देखिली ताम्बे यान्चा देखिली शतकार होतो है रोहित सावन यास दर्मान मिर्जोले विवाक प्रमूग प्रवीण पवार यान्चा देखिली तेंचा आगमन होतो है जोर दार टाल्यांच गजरातनेच स्वागत कराईचे यानंतर मिर्जोला ग्राम पंचे सदसे रत नदी पाटिल यान्चा देकीली ते संद्मान होतो है तेने आपला संद्मान स्विकराइचे सागर पाटिली यान्द विननती असल की तेन्चा संद्मान कराइचे यानंतर राहूल पवार मिर्जोला ग्राम पंचे माजी सरपंच तस विद्यमान सदसे यान्चा देकीली ते सतकार उतो है तो तेनी स्विकराइचे प्रविन तांबे उपविभाग प्रमूक मिर्जोला अचिल्ला परिशत गट यान्चा देकीली ते शन्मान होतो है यानंतर युवासे ना उपतालूका प्रमूक संदीप जी नाकरेकर अम्चा स्कारी यान्चा देकीली ते सतकार उतो है तेनी तो स्विकाराईचे संदीप नाखरेकर यांचा इते सतकार होतो है यान अंतर मिर्जोलाय शाका प्रमुक स्रियाम कीर यांचा देकले इते सतकार होतो है तो ते निस्विकार है चे यनदे नारइण गावकर ययांचा दिक्किलीते सन्मानुत्पुए मनहोर सालवी ययांचा दिक्किलीते सन्मानुत्पुए दुधनी सविकारा отвеч सागर पहटिलेना विनथ्य अश्नरा की देनीदा शन्मान करatics शिवलकर काका याने देकेल आपला साथ कर स्विकराईचे सन्मान चिद्नाणी पुष्पग गुच्चे देउन तेंच सागत केले जाते राजु महाकाल मापरुष्मंडाचे खंदे कार्य गरते राजु महाकाल याने देकेले आपला साथ कर स्विकराईचे रोहित सावन कोंडे गाउचे रोहित सावन युवासेना सदस्या येते तेंचा देकेले ते सन्मान होतो है जोरदार टाडैंचा गजरातेंचा आपन स्विकराईचे ओंकार पवार हेदेकेल आपलाले लेते मान्ने वर लाबलेला है तेंचा देकेले ते सतकार होतो है जोरदार टाडैंचा गजरात तेंचा देकेले स्वागत कर Bizo अगाउचे विवाक प्रमोग शुषेनाγαट प्रबेशेत पवार याज पर्देचे प्रावयजा गाएते यांचा देकेले ते सन्मान होतो है मिस आगरपाटी लेन विनंति करतों गितनी शाल पुष्पो गुच्चा आनी सन्मांची नदे उन्तेंच स्वागत कराईचे धन्यवाद धन्यवाद सागर पंचंदनी मैच चालू करूँगा इचे धन्यवाद हर्शराज पाठील सहीब बिर्दोली प्रीमेर लिंग पाइनल का मैच और इस पाइनल के मैच में 40 रनों का टार्गेट बिल चुका है बाकाली स्पोर्ट की टीम के लिए और उनके दो बल्ले बाज जोनोंने की पीछने सेमी फाइनल के मैच को लगबग एक तरपा बना दिया और तिरपंधरन चेस किये थी वही दोनों उपनर बल्ले बाज निकुल पवार जोकी बायहत के बैस्मन और राइटन बैस्मन अप्या जोकी इसमें नॉस्ट्राइक इन पर और बॉलिंग मार्कियों पर गेन बाज है आजिम आजिम जोकी इसमें बॉलिंग मार्कियों पर राइट अब राउन दे विकेट से गेन करते हुए आजिम जोकी बायहत के बल्ले बाज निकुल के लिए गेन होगी ओर दे विकेट से ये गेन पई डी गेन को ड्राइव करते हैं ऑन साट पर गेन को केला है गेन जा रहे है डिकलेर इलाके में एक रन के लिए वाइबो जी पाठिल, हर्चरा जी पाठिल, कैला जी तामबे, प्रवीन जी तामबे, शिर्यामकीर, संदीब जी नाकरेकर प्रतमे जी पाठिल, रत्नदीब जी पाठिल, देजी देशाई, सुदिर जी चालके, मुदेबिल, मुझावर, विश्वाज जी, रोहीज जी सावन इन पिछ हमारे मंच पर बैटे वो है उनका एक बार फिर से स्वागत है एक बार फिर अगली गिन देकर बाया हस से यहाँ पर गिन बाद दिकरते हैं आजिम और आइटम राउंद विकर से निकुल के लिए गिन करेंगे यह गिन और बार निकुल ने फिर से गुमाकर गिन को क इलोरो के द्वारा कराप शेत्रक्षन का यहाँ पर फाइदा मिला गेन एक के बजाए माउंडर लेंग के बाहर चार अडों के लिए 40 रन का टार्गेट है रन संक्या बनी हुई है पाच बिना किसी विकेट के नुक्सान पर मिर्जोले प्रीमियर लिंग के टुन्नमेंट क फाइनल का मैच यहाँ पर खेला जा रहा है सेकंड इडिंग आरम हो चुकी है आज इम बाय हस्ते निकुल को गेन करेंगे एक पाट पी निकुल ने बॉलर ड्राइब कर दिया गेन के लोंगार के दिशा में जब तक ही गेन वापर फील हो रही है एक रन मिल चुका है और इ इस टुन्दामेंट के मैचेस को देख रहे है जा जगे मिल रही है अपने टुविलर पर बैटे हुए कई लोग खड़े हो चुके है कई लोग एटू रिक्षा से मैच को देख रहे है उनका फिर से एक बार स्वागत है और जबर दर सपोर्ट रही चुका है उनके द्वार इस टुन्दार चुके का इशारा अपने बैट से निकलता हुआ यह फ्लाइट शॉट गेंट लंक के बाहर रन संके 10 रन चालीस रन का पीचा करना है रन संके 10 अब भी तीस रनों के आवेश चकता है मैच को जीतने के लिए दो सेमी फाइनल के मैच कापी रोमांचक हो चुके है उसके बाद फाइनल के मैच लगबक ऐसा लग रहा है कि वन सेड होता जा रहा है क्रिकेट अनिचताव से बरावा केल है और आज हम चले गेंड करेंगे शशी कान अपया के लिए गेंड बाहर उठा करें क्लीन बोल इस चटका लगा बाकल स्पोड के शशी कान क्लीन बोल्ट आजिम की गेंड पर आउट हो है रन संके 10 रन एक विकेट के नुक्सान पर प्रेजेंटेशन सेरुमनी के लिए अदर्णी वैबो जी पाठिल हर्शराज जी पाठिल कैला जी तामबे प्रवीन जी तामबे सीराम कीर संदीव जी नाकरेकर प्रतेमेज जी पाठिल रतनदीव जी पाठिल महेज जी देशाई सुदिर जी चालके मुतमिल जी मुजाव पर विश्वाज जी रोईद सावन या पर मौझूद है उनका फिर से एक बार स्वागत है तो इसमें पहला छटका लग चुका है आउट हो चुक है आपर दसरन स्कोर एक मिकेट के नुक्सान पर मैदान पर आ रहे हैं बैटिंग करने के रिए दायहत के बल्लेबाज सादिक को भेजा जा चुका है बैटिंग करने के रिए क्रिकेट अनिचुता से भरा हुआ केल है और पब्लिक भी हमारी इसी अनुमान के साथ यस मैच को देख रहे हैं कि उन्हें रोमांज कारी खेल देखने को मिले और इसे में एक विकेट जद्दी गिर चुका है दसरन के स स्कूर्ट पर आचिम जिन्होंने की क्लिंग बोल्ट किया अप्याको रंसंग के दस साधिक स्टाइक पर बनले बाजी समय सामना करने के लिए बिर्जले प्रिमियर लिंग का ये टूर्णामेंट का फैले का बैच खेना जा रहा है पहले और में आजिम गेन करते वे साधिक के लिए और बार साधिक नहावाइस्टों के ला है गेन आ रहा है दंदन करते वी बाउंडरी लाइन की तरव बहुत ही शांदार बॉडरी लाइन के अंदर दो तिन कदम और ऐसे में ये तीसरे रन के रनाउट का खत्रा था हाना हो रही है इस बीच मोका के वल दो रहनों का और इसी बीच तालमेल नहीं बन पा रहा है मिसर अंडर्जैनिंग देखनों की मिर रही है निकुला और इस समय साधिक के बीच और इस बीच ये दो रन बड़तवा स्कोर बारा रन ट्वेल रन स्कोर हो चुका है एक विकेट के दुक्सान पर तुन्डा मेंट का फाइनल का बाया चालीस रन का टार्गेट एक विकेट गिर चुका है पारी के पहले वोर के समापति हो चुकी है अरिकेट पाथिल अपने ठीम के दाश्च स्कोर नहीं बाना सके है लेकिन फेकर गिन बाज अक्सरोब ने का जाता है एक ना एक विकेट वो दरूर निकाल देते हैं अपने यसरे कि त्नमे पाथिल पाथिल एस से में रतनधीब बाठीर वाड़ी के मैदान पर है बापुरी स्पोर्ट की तरफ से गेन बादी की भागदोस सबाली हुए है बॉलिंग मार पर नेवर किश्रिवाद निकुल को गेन करेंगे बिकेट टेकर बॉलर अक्सरू ने कहा जाता है क्या ये एक बार फिर सच होगा इस मैच में अनिकेट पाठिल बॉलिंग मार पर रंसंक्या इस समय कुल मिलाकर बारा रन जीत के लिए 40 रनों का टार्गेट है बारा रन स्कोर हो चुका है और जब की पारी का दूसरा और आरंब किया जा रहा है पाच-पाच ओर का मैच है अधनी नमदर उदेजी समन साहिब यहाँ पर आने वाले है उनका भी इंतिजार किया जा रहा है उनके शिवा आतों से टॉपियों का वितर्ज किया जाएगा लेकिन अनिकेट नया और प्रारंब करते हुए निकुल को एज लगा है आउट होने का खत्रा विकेट टेकर बोलर और यह कैट डॉप कैट डॉप किया जा चुका है अनिकेट पाटिल को विकेट टेकर के इन बात कहा जाता है लेकिन फिल्डर उनका साथ नहीं दे सके कैट डॉप ऐसे बैस्मन का कैट डॉप जिसके लिए 500 रुपे का कैश ब्राइद लेकिन करे भी तो क्या करे अनिकेट बाटिल उन्हें विकेट मिलने के संभावना थी फिल्डोरों ने उनका साथ नहीं दिया चैट ड्रप रन सेंका इस समय कोल 13 जितने के लिए 40 रन बनान है रतना इरिकेट विकेट टेकर गिन बाट के रुपे उन्हें गिना जाता है एक न एक विकेट वो निकाल लेते हैं पहली गेट पर विकेट मिलने के संभावना थी लेकिन ऐसा कई बार ऐसा हुआ है कि जब कैट ड्रॉप हुआ तो उसके बाद अगले बजले बाद ने उनके गेट पर बड़ा शॉट भी लगाया है क्या ये कानी सच होगी इस मैच में अनिकेट की ये गेट और बाद ड्राइव करते हैं गेट को कहला लॉग ओन के दिशा में गेट जा रहा है वहाँ पर फिल्डर गेट को उठा रहा है एक रण मिलता हुआ बच्पन साधिक के लिए और इसी एक रण के मदद से रन संक्या चौदारन रन संक्या चौदारन हो चुकी है तार्गेट चारीज का है चौदारन दूसरे वरका केल प्रगदी बर पहली गेंद पर कैट ड्रॉप अनिकेद गेंद बाद जो कि इस समय उनकी गेंदों पर कैच ड्रॉप हो चुका है कापी बड़ा गेंद बाद है ये रतन दी पाटिरवाडी का एक ना एक विकेट जरूर दिलाता है अपने टीम के लिए ये यहाँ पर जरूर मिलने के संभावना थे विकेट लेकिन हाथ से निकलता हुआ कैच ड्रॉप हो चुका है दो फिल्डर वापर थे विकेट के बीजे काट बेन का एक मौका बन चुका था कापी देरी गेंद हावाँ में थी कहनी नहीं कर सके पिरसे एक बार अनिकेट इस समय दायहाथ के गेंद बाद उन्हें है ट्रिक के लिए ओमकार पाटी और विशाल पाटी के तरफ से पास्व रुपे का कैच प्राइज है इस बिच अगली गेंदे कर राइटम ओर दो विकेट से अनिकेट गेंद करेंगे मिर्जले प्रीमियर लिंग में एक बार फिर आपका स्वागत है जो काफी हमारी पब्लिक या पर बैटे हुए उन पब्लिक का फिर से स्वागत है काफी बड़ा सपोर्ट हमारी प्रब्लिक का भी हो चुका है इस टूजनामेंट के लिए पीसे बार अगली गेन अनिकेट जो कि निकूल को करेंगे बायहाथ के बैट्समन निकूल सामना करेंगे बार बड़िया शॉट खेला है गेन टैवल करें डिप पॉइंट बाउंडर लेंग के ओवर वाव फर फिल्डर गेन को उठा रहे है इतविज मौका बनता हुँआ दो रन लेने का दो रन और इसमीच इन दो रनों के साथ त्रो इस समहल के आतों से किया जा रहा है जबकि गेन आ रहे विकेट की पर के ओर सुरिल मोरे के दस्तानों में रन संक्या सोला रन सोला रन स्कोर हो चुका है अनिकेट पाठिल विकेट टिकर गेन बाद वोने अक्सर कहा जाता है एक ना एक विकेट वो निकाल दे थे अपने पहले ओर में लेकिन इस बार पहली गेन पर विकेट जो मिलने के संभाव रहा थी कैट ड्रॉप हुआ विकेट की पीछे और इसे बिच अनिकेट पाठिल जो किन से हमें गेन बादी करेंगे निकल करिये निकल के तयार है इस बार उस गेन को खेला गेन गई सीधे वहाँ पर है और इस तरीके से नो बाल का इशारा है नो बृल का इशारा है, お एंपायरों का, और इसी के साथ, क्या फ्रीट का इशारा कर रह regular Wkyappear, निचित उस फ्रीट का इशारा कर चुके है, रंसंक्या बरती भी, दो रन, वन प्लस वन, दो रन, लंसंक्या, अठारा रन, 18 रन स्कोर, फ्री हीट है, और देखना है कि यह होगा कही साधिक, फ्री हीट का लाप किस तरीके से उटा पाएंगे, कितना बड़ा स्टोक लगा जाएंगे, लगाएंगे दीम निके लिए, जो कि इस समय अरिकेत, तैयार हो रहे हैं, गेन करने के लिए, विकेत बिल्ले की संबारा थी, थोड़ा सा मनम्बुल भी तुटा है, अरिकेत का, लेकिन वाप सी करनी पड़ेगी, रैटर प्रावन दो विकेत से गेर फ्रीट, बाल लेकर, इस समसाधिक को साधिक निद्मार ग्रावन श चालीस रन बनाने हैं, आदा रास्ता लगबक तैय करती हुई बाकारी स्पोर्ट की टीम, जो कि चालीस रन उन्हें बनाने हैं, ओर नमर पारी घंद उसरा जारी है, हर गेन के लिए, लेकिन इस समय दोनों बल्ले बाजी करते हैं, खास्तों से निकुल, एक जिवन दान मिल चुका है, कैट ड्राप हो चुका है, फिर से बार अनिकेट पाटिल, रैटम राउंद विकेट से गेन करते हुए, दाय हाथ के, साधीक बाहर निकलते हुए, इस बार इंचाड उकरने का प्रयागेर, हावा में कैच, फिर से बार अनिकेट को मोखा नहीं मिला, विकेट सकते जरूरत है, मापुरी स्पोर्ड और बाकरी स्पोर्ड के वीच, ये चलतावा टुन्डामेंड, मिर्जले प्रीमेर लिंक का टुन्डामेंड का फाइनल का मैच, कापी दर्शक, कापी हमारी पबलिक, एक अपना इंपोर्टन समय बिताते हुए, मैदान पर, उरका फि फ्रीमेर लिंक के टुन्डामेंड का मैच, मिर्जले प्रीमेर लिंक के टुन्डामेंड का मैच, इंपार उठाकर गैं का प्रलिक लेए, इस बार उठाकर पोशिष भापर थी, लेकिन आइन वक्त पर वो क्याश ने कर सके है पारी के ओवर की सबापती हो चुकी है रन संक्या 22 हो चुकी है और एक विकेट के नुक्सान पर और एक विकेट के नुक्सान पर शरीप के हाथ में गेंदी जा चुकी है अनिकित के ओवर की सबापती हो चुकी है दसरन दिये उन्होंने उन्हें कोई सबलता नहीं मिली निकूल का कैज उनके ओवर में ड्रॉप हुआ विकेट की पीछे लेकिन अब आटरा बॉल आटरा रणों की जरुवत अठरा बॉल में तीन छक्कों की जरुवत ये टुर्णामेंट जीतने के लिए क्या तीन छक्के जड़ेंगे लेकिन अठरा गेंदी अठारा रणों की जरुवत सामना करेंगे साधिक शरिप रैटे मोहर दोकर से पारिका थीसरा वर पहली गेंद करते हुए साधिक को गेंद, साधिक ने बैकपुट पर जाते हुए तबार कवर पर गेंद को उठा कर केला गेंद की नीचे फिललर कैच वापर और इसी भी जे विकेड गिरा दूसरे विकेड का पतन हुआ है बैक पुट पर खेलने का प्रयाज, कवर पर मानने का प्रयाज लेकिन सीधे ख्याद दे बैटे सुनील मोरे वापरत फिल्डर जोनी ने बड़िया क्याच कर दिया है चैतन ने चैतु आज अपने टीम के रिए कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सके ना तो अपता कोई गिन उनकी दरब आ चुकी है अब 17 गिंदे और 18 रनों की जरुवत है जीतने के लिए अतुल लांजेकर बैदान की दरब आ चुक है बैटिंग करने के लिए 17 बॉल, 18 रन की जरुवत जीत के लिए यहाँ पर दिकुल एक सीरा के ओपर जम कर बैटिंग कर रहे है एक जीवनदान के सारे बल्ले बादी कर रहे है इस बिच मिर्ज़ले प्रिमियर लिंग मिर्ज़ले पंचक्रुश्य आईजित यह टुर्णामेंट और आज इस टुर्णामेंट का फाइनल का मैच जब 17 गिंदों के ओपर ठीका हुआ है 18 गिंदों की जरुवत पिसे शरीप जो की गिंद करेंगा तोल लांजे कर के लिए राटे महरद वेकर से गिंद डालते हुए यह गिंद और बार हावा दोरे मन से गिंद को खेला हावा में सब्सक्राइब खेला स्क्वेर लेक पर कोई फिल्डर नहीं जोईतु कापी दूर सा है स्क्वेर लेक के फिल्डर ने आकर गिंद को उठाया तब तो रन दो रनों के साथ अब जीतने के लिए 16 रनों की आवशकता है 16 गिंदे बाकी है 16 गिंदे 16 रनों की ज़रूरत है टुर्णामेंट बिर्चुले प्रिमियर लिंग का ये टुर्णामेंट टाइग अगर ये मैश फाइनल मैश टाइग होता है तो इस सुपर वोर का नियम लागू किया जाएगा लेकिन इसी भी चरीफ रेटे मोर्ड विकर से गेन करते हुए अतुल लांजे करके लिए इस बार हलिकप्टर स्टोक करने के प्रयाद और चैटू एक बार फिर मिस्पिल्डिंग आज चैटू के हाथ से कुछ नहीं होने वाला जो कि यह भापर मिस्पिल्ड हुआ चुन्य पर आउट हुए लेकिन सेमी फाइनल में क्या कमाल की बैटिंग की उनने लेकिन फाइनल के मैच में आज उनके हाथ से कुछ नहीं होता हुआ अपने टीम के लिए रन संके बंती वी सिविच यापर 26 26 रन जब की स्कोर हो चुका है बापरी स्पोर्ट और बाकर स्पोर्ट के बीज़े चलता वाट उनना पेट का फाइनल का मैच आतुल लाजे कर कोई बार खड़े-खड़े स्टोक केलने का प्रयाद बीठ होते हुए विकेट की परियन संके जब की गेट को ग्यादर कर रहे हैं बने का कोई बाखा रही इस समय 14 गेंदे बाकी 14 रनों की 14 गेंदों में 14 रनों की जरूरत है फिर से बार गेंड करते हुए शरीप रेट मोर्द विकेर से गेंड करेंगे यापर दाय हाथ के बले बाद अतुल लांजे कर के लिए अतुल ने उठा कर गेंड को खेला हवाई स्टोक गेंड यहाँ पर कैज ड्रॉफ गेंड बादर के बाद फिर से मिस पिल्डिंग कैज ड्रॉफ हुआ और ये चार रन यहाँ पर मिलते हुए दो पिल्डर के बीच में से ऐसा लगा कि एक तरव शारुक काउं दूसरी तरव सलमानकार बीच में प्रिती जिंटा फरार वही नतारा देखनों को मिला गेंड बादरां के बाहर दस रनों के आवशक्ता जीत के लिए और असे में दस रन चाहिए जीतने के लिए एक तरवा मैंच बना रहे है कोई मौका नहीं दे रहे है अनिक इतने भी सॉलेट शुरुआत की लेकिन क्याश नहीं हो सका उससे बहुत बड़ा प्रेशर आ चुका है मापुरिश के टीम के उपर दस रनों की जरुवत तेरा गेंदे इसे भी चगली गन शरीब अतुल लेजबार रिवस अटेन किया क्या शौट खेला है गें छे रनों के लिए चुके आला की चार रनों का इशारा क्या जबर्दर स्टोक जबर्दर स्टोक रिवस खेला अतुल लंजे करने गें बॉड़रं के बाहर आप जीतने के लिए क्योवन मात्रे छे रनों के आवशकता जब दोनों सेमी फाइनल के बैच उवर की सबापती हो चुकी है और हमारी जो पबलिक बैच को सबाप लगबग देख रही है और वो समझ चुकी है आकिर में लगबग अपने गाड़ी की चावी गाड़ी को लगा चुके है केवल इंतेदार छे रन का है छे रन चाहिए जीतने के लिए बारा गेंदों में इस समय सुनी मोरे बॉली मार पर आ रहे है तीसरे वर की सबापती हो चुकी है एक तरपा मुकाबला हो चुका है फाइनल का मैंच मिर्जोले प्रीमेर लिंग के ये टॉर्नामेंट जबकि 40 रन बनाए पहले बैटिंग करते हुए बापुरी स्पोर्ट के टीम ने और 40 रन का टार्गेट जो कि आपर दिया है लेकिन अब टार्गेट से किवर चे रन दूर मिर्जोले प्रीमेर लिंग के पहले सिजन की वीनल टीम नजदीक आते भी काउन सी टीम तो इस समय विश्वास के साथ यहाँ पर कहा जा सकता है इस ओवर मेर देखने के बाद जो कि निकुल मैच विनिंग केर रहे है बाकाली स्पोर्ट की टीम का एक हाथ ट्रापी पर पहुँच चुका है छे रन चाहिए जीत के लिए निकुल का ही कैन ड्राप हुआता राउंद विकेर से सुनिल की गेन कापी ज़्यादा बाहर इस बार वन बहुद गेन बोटने की बाहर जा रहे है चार रनों के लिए फाइनलेक के दिशा में गेन को घुमाया गेन सीधे चार रनों के लिए फिल्डर के पास कोई मोखा नहीं अब जीत के लिए दो रन मिर्जले प्रीमेर लिंग दो हदार चोबिस के विनर टिम बाकाली स्पोर्ट के एवल दो रन दूर अपचारिता बनी हुई है ग्यारा गेन दो रन यहापर अब धीरे धीरे अपने लोग जो हमारी पब्लिक अपने गाड़ी की चावी लगाते वे किक आन करते वे अपने घरू की तरह बढ़ रहे है इस बार्गेन को के लवाइड बॉल और इसी के साथ यहापर जीत रहे है बाकाली स्पोर्ट दो हदार चोबिस के मिर्दोले प्रिमियर लिंग के फर्स्ट विनर फर्स सिदन की फर्स्ट विनर टीम बन चुकी है बाकाली स्पोर्ट बाकाली स्पोर्ट